पाँच फरवरी 2022 को Iran की सड़कों पर sajjad heydari नाम का एक आदमी मुस्कुराते हुए अपने एक हाथ में चाकू और दूसरे हाथ में एक महिला का कटा हुआ सर लेकर सड़कों पर ऐसे घूम रहा था जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। आखिर कौन थी वो महिला और कौन था ये आदमी जिसने इस भयानक घटना को अंजाम दिया? हम ये सब सभी जानेंगे, लेकिन इससे पहले मैं बता दूँ, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं mysterious File का एक धमाकेदार एपिसोड। Mona heydari नाम की एक लड़की का जन्म 24 दिसंबर 2004 को Iran के एक शहर में होता है। आगे चलकर जिसकी शादी sajjad heydari नाम के एक लड़के से होती है। लेकिन सबसे हैरानी की बात यह है कि ये शादी तब हुई जब Mona केवल 12 साल की थी। यानी अभी तो Mona ने सही से अपने बचपन को जिया भी नहीं था और उसकी शादी कर दी गई। इतनी कम एज में Mona को अपने चचेरे भाई सज्जाद से शादी करने के लिए मजबूर किया गया था। दरअसल Iran में कानून के मुताबिक लड़कियों की शादी की एज तेरह साल और लड़कों की शादी की एज पंद्रह साल है। लेकिन जुडिशियल परमिशन और माता पिता की सहमति से लड़कियों की शादी पहले भी की जा सकती है और यही किया Mona heydari के पिता ने। उन्होंने किसी तरह लीगल डॉक्यूमेंट बनवाए और कानूनी रूप से इस शादी की परमिशन लेकर Mona heydari की शादी उसके ही चचेरे भाई sajjad heydari के साथ जबरन कर दी। लेकिन शादी के बाद से ही सज्जाद का बिहेवियर Mona के साथ अजीब होने लगा और उसने Mona के साथ मारपीट करना शुरू कर दिया और दिन पे दिन वो Mona के साथ और भी ज़्यादा हिंसक होता चला गया। उसकी हिंसक हरकतों के चलते Mona अक्सर सज्जाद से तलाक मांगती और अपने माता पिता से इन सबसे निकलने के लिए मदद मांगती, लेकिन उसके माता पिता उसे समझाकर वापस अपने घर जाने के लिए कहते और Mona को ना चाहते हुए वापस सज्जाद के पास जाना पड़ता। और यही सब सहते सहते जब Mona चौदह साल की हुई, तब उसने एक बच्चे को जन्म दिया और अपने बच्चे के खातिर सज्जाद के साथ रहना जारी रखा। लेकिन इन सब के बाद भी सज्जाद का बिहेवियर नहीं बदला और वो लगातार Mona को मारने पीटने लगा। इन सब के बीच Mona ने वहाँ से कई बार भागने की कोशिश की, लेकिन इतनी छोटी एज और पैसों की कमी के कारण वो वहाँ से नहीं जा पाई। लेकिन इन सब के बीच जब Mona सत्रह साल की थी, तब उसकी बात अली नाम के एक लड़के से होने लगी जो turkey में रहा करता था। Mona ने अली को अपनी सारी सिचुएशन के बारे में बताया और जबरन शादी और पिटाई की बात बताई और बताया कि वो हमेशा के लिए इस जिंदगी को जीने के लिए फंस गई है। Mona की इस कंडीशन के बारे में जानकर अली ने उसे वहां से निकालने की एक योजना बनाई और कुछ टाइम बाद Mona 2021 में किसी तरह Iran से turkey भाग गई। और आप जो अभी Mona heydari का मुस्कुराते हुए जो फोटो देख रहे हैं, ये फोटो तब का माना जाता है जब Mona turkey में थी और शायद ये फोटो अली ने खींचा था। Mona heydari लगभग चार महीने तक turkey में रही, लेकिन इस बीच उसने वहां क्या किया इसकी कोई जानकारी नहीं मिल पाई। लेकिन इस बीच Mona के फैमिली के लोग उसे ढूंढने की कोशिश करने लगे और किसी तरह उन्हें ये पता चल गया कि Mona turkey गई है। और फिर उसके पिता ने ईरानी एम्बेसी से कांटेक्ट किया और ये पता लगाया कि Mona turkey में कहाँ हो सकती है। Mona का पता लगने पर उसके पिता अपने भाई के साथ turkey पहुंचे, जो Mona के चाचा हैं। और जब ये दोनों Mona के पास पहुंचे तो उसे वापस घर चलने की बात कही, लेकिन Mona ने वापस जाने से मना कर दिया, जिस पर उन्होंने उसे अपने बेटे के खातिर वापस Iran चलने के लिए मना लिया और ये वादा किया कि वो उसकी सेफ्टी का ख्याल रखेंगे। इसके बाद Mona ने अपने पिता और चाचा पर भरोसा किया और वापस इन दोनों के साथ Iran लौट आई। वहां पहुंचकर Mona एक बार के लिए सज्जाद को देखकर डर गई। इसके बाद उसके पिता और चाचा ने ये वादा किया कि वो उसे पुलिस के पास ले जाएंगे ताकि तुम दोनों के बीच किसी तरह का अरेंजमेंट किया जा सके, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ। और इन सब के बाद 5 फरवरी 2022 को जब एक दिन Mona गाड़ी से पुलिस स्टेशन की ओर जा रही थी, तभी रास्ते में सज्जाद और उसके भाई ने गाड़ी को रोक लिया और दोनों ने जबरदस्ती गाड़ी से उसे खींच लिया और वापस अपने घर ले आए और उसे लाकर दोनों ने Mona के हाथों को उसकी पीठ के पीछे बांध दिया। फिर सज्जाद ने अपने हाथ में एक बड़ा चाकू लेकर और Mona के सर को पकड़कर उसके गले को तब तक काटता रहा जब तक कि वो उसके शरीर से अलग नहीं हो गया और इन सबके बीच Mona की तड़पते हुए जान चली गई। इसके बाद सज्जाद का भाई उसकी बॉडी को एक कारपेट में लपेटकर ठिकाने लगाने लगा। इन सबके बीच सज्जाद ने Mona के कटे हुए सर को उसके बालों से पकड़ लिया और उसे उठाकर सड़क पर घूमने लगा। उसके एक हाथ में चाकू और दूसरे हाथ में Mona का कटा हुआ सर था, जिसे लेकर वो सड़क पर मुस्कुराते हुए घूम रहा था। वो Mona के कटे हुए सर को लेकर ऐसे टहल रहा था जैसे कि उसने कितना बड़ा गर्व का काम किया हो। उसे एक कटे सिर के साथ घूमते देख आसपास के लोगों में हड़बड़ी मच गई, जहां पे कुछ लोगों ने उसके फोटो लिए और वीडियो बनाए जो बाद में वायरल हो गए। और वहां मौजूद लोगों में से किसी ने पुलिस को कॉल किया और कहा कि जनाब, यहाँ पे एक आदमी एक महिला का कटा हुआ सर लेकर घूम रहा है और उसके हाथ में एक बड़ा चाकू भी है, आप जल्दी आ जाइए। लेकिन इस बीच सज्जाद का भाई भाग गया। लेकिन कुछ टाइम बाद इन दोनों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया और जब बाद में पुलिस ने सज्जाद की मां से पूछताछ की तो उन्होंने बताया कि सज्जाद ने कई बार Mona को जान से मारने की धमकी दी थी। Mona के पिता ने कहा कि वो उसे अपनी बेटी के कत्ल के लिए कभी माफ नहीं करेंगे, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता गया case के दौरान उनका मन भी बदल गया और उन दोनों को वो माफ करने के बारे में सोचने लगे।
सज्जाद ने कहा कि अली ने उसके पास कई बार Mona के साथ ली गई उसकी तस्वीरें भेजी, जिससे उसे इंसल्टेड महसूस हुआ। और जब उसके दोस्तों और परिवार के लोगों को इन तस्वीरों के बारे में पता चला तो उन्होंने कहा कि वो किसी दूसरे व्यक्ति के साथ भाग गई है, जिससे उसे बहुत गुस्सा आया और इज्जत के लिए उसे मार डाला और इसे honor killing का नाम दिया गया। honor killing वो होती है जब किसी व्यक्ति की उसके परिवार द्वारा सम्मान को नष्ट करने या परंपरा को तोड़ने के अपराध में कत्ल कर दिया जाता है तो लोग उसे honor killing कहते हैं। इन सब के बाद कोर्ट ने सज्जाद और उसके भाई को इस भयानक घटना के लिए दोषी माना और 18 जनवरी 2023 को sajjad heydari को अपनी पत्नी Mona heydari का सर काटकर कत्ल करने और उसके सर को सार्वजनिक जगहों पर लेकर घूमने के लिए आठ साल से ज़्यादा की सज़ा सुनाई गई और उसके भाई को Mona heydari की बॉडी को ठिकाने लगाने के लिए 45 महीने की सज़ा सुनाई गई। Mona heydari के साथ हुई इस घटना के बाद महिलाओं को घरेलू हिंसा से बचाने के लिए कानून में सुधार की मांग तेज हो गई और ईरानी सरकार से भी शादी के लिए कानूनी उम्र सीमा बढ़ाने की मांग की जा रही है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.